So Hello Everyone, आज हम इस वीडियो में दीपक नाइट्रेट शेयर के बारे में बात करेंगे और इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट के बारे में भी हम आज देखेंगे वहीं आज जो शेयर का प्राइस है वो 1804 है और शेयर में 0.34% की गिरावट आई है वन मंथ में जो शेयर उसमें 0.44% की नेगेटिव रिटन्स मिले है मैक्स में आल टाइम में देखें तो आल टाइम में जो शेयर है उसने 10,000 से भी जादा यहाँ पे अच्छे प्राफिट समय बना के दिये है वहीं अगर हम इस शेयर के मार्किट कैप की बात करें तो जो शेयर की मार्किट कैप है वो 24,603 करोड रुपे है और जो फेस वैल्यू है शेयर की वो 2 रुपे है बात करें शेयर के बीटा की तो वो 0.95 है यानि कि इस शेयर की जो मार्किट कैप फेस वैल्यू और बीटा है वो तीनों ही यहाँ पे positive नजर आ रहा है तो जो share है आपके लिए यह काफी जादा profitable है अगर इस share में गिरावट देखने को मिली है तो जब market open होगा तो हमें इस share में एक काफी अच्छा uptrend भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है और जो share की आज की volume है वो 2 lakh की है यानि इस share में अब तक 2 lakh shares trade होए है वहीं जो delivery है वो 72K की है और volume जो है yesterday की वो 4 lakh की है 1 week average की 3 lakh और 1 month average की 3 lakh तो इस share की volume और delivery है वो दोनों ही यहाँ पे काफी जादा अच्छी आई है और जो volume और delivery है वो काफी जादा quantity में भी यहाँ हुई है बात करते हैं इस share के resistance और support level की तो जो share का highest resistance level है वो 1863 रुपे for 97 पैसे है यानि इस share में जो हमारा highest price है वो 1863 रुपे है अगर जो हमारा price है वो 1863 रुपे जाएगा तो वो 1-2 month बात के around तक जा सकता है तो अभी तो फिलाल इस share के price में गिरावण देखने को मिली थी मार्केट के open time में price की recovery हो जाएगा